हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में CTET 2021 के Level 1st ka paper जो कि 16 दिसंबर 2021 को कंडक्ट करवाया गया था, mathematics पोर्शन के 30 क्वेश्चंस ऑफिशियल आंसर की के साथ सॉल्व किए गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, सिराज अपनी रसोई में सेबों को इस प्रकार व्यवस्थित करता है कि उसने पहली पंक्ति में 11 जोड़े सेब, दूसरी पंक्ति में 22 जोड़े सेब और तीसरी पंक्ति में 33 जोड़े सेब रखे हैं। तो सिराज के पास रसोई में कुल कितने सेब हैं? 11 जोड़े प्लस 22 जोड़े 33 जोड़े और 33 प्लस 33 66 जोड़े सेब, और एक जोड़े में दो सेब होंगे तो टोटल सेबों की संख्या हो जाएगी 132। Second option. Next question, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। सभी अभाज्य संख्याएं विषम संख्याएं होती है। अभाज्य संख्या एक ऐसी संख्या है जिसमें या तो एक का भाग जाता है या फिर उस संख्या खुद का भाग जाता है। फॉर एग्जाम्पल सेवन, सेवन में या तो वन का भाग जाएगा सेवन टाइम्स या फिर सेवन खुद का जाएगा वन टाइम। तो ये एक अभाज्य संख्या है और मोस्ट ऑफ अभाज्य संख्याएं विषम संख्याएं ही होती है, लेकिन सभी अभाज्य संख्याएं विषम संख्याएं नहीं होती है, क्योंकि एक सम संख्या भी ऐसी है जो कि अभाज्य है और वो कौन सी संख्या है ये आपको कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट स्टेटमेंट, एक अंक वाली केवल पांच अभाज्य संख्याएं होती है, ये भी गलत है क्योंकि एक अंक वाली केवल चार अभाज्य संख्याएं हैं और वो है two, three, five and seven. Next statement, अभाज्य संख्याएं अपरिमित रूप से अनेक हैं, सही बात है। अभाज्य संख्याओं के केवल दो गुणनखंड होते हैं, ये भी सही है। अभाज्य संख्या का एक गुणनखंड होगा एक और दूसरा होगा वो संख्या खुद। Third option. Next question, school की एनएसएस इकाई ने प्रत्येक जरूरतमंद बच्चे को तीन बटा चार किलोग्राम चीनी देने का फैसला किया। एक प्रायोजक से उन्हें इस काम के लिए साढ़े अट्ठाईस किलोग्राम चीनी मिली। कितने बच्चों को यह चीनी बांटी जा सकती है? तो हम पहले इसे किलोग्राम से ग्राम में कन्वर्ट कर लेते हैं। तीन बटा चार का मतलब होगा सात सौ पचास बटा हजार ग्राम। एक किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं? हजार ग्राम। तो अगर हजार ग्राम में से हम साढ़े सात सौ ग्राम लेते हैं तो इसका मतलब हो जाएगा तीन बटा चार किलोग्राम, यानी कि यहाँ पर तीन बटा चार किलोग्राम का मतलब है साढ़े सात सौ ग्राम चीनी एक बच्चे को देनी है। और यहाँ पर टोटल चीनी है साढ़े अट्ठाईस किलोग्राम, यानी कि अट्ठाईस हजार पाँच सौ ग्राम। अब एक बच्चे को कितनी देनी है? साढ़े सात सौ ग्राम, तो इसका हम भाग दे देते हैं। ये चला जाएगा ट्वेंटी फाइव से थ्री टाइम्स, ये one one four time, three three ज़ा नाइन, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, थर्टी एट, यानी कि ये चीनी बांटी जा सकती है अड़तीस बच्चों में। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्णांकों के संबंध में इनमें से कौन सा अथवा कौन से कथन सत्य हैं? कथन अ, दो संख्याओं का गुणनफल सदैव संख्याओं के बराबर या उससे अधिक होता है, ये कथन गलत है। कथन ब, दो संख्याओं का जोड़ सदैव संख्याओं के बराबर या उससे अधिक होता है, ये कथन भी गलत है। तो ये दोनों ही कथन असत्य है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, रिंकी के पास जलेबी की तीन थाली हैं, थाली अ, थाली ब और थाली स। थाली अ में केवल एक जलेबी, थाली ब में पांच जलेबी और थाली स में तीन जलेबी हैं। थाली अ, थाली ब और थाली स। अ में एक जलेबी, ब में पांच जलेबियां हैं और स में तीन जलेबी है। वह तीन थालियों में बराबर जलेबियां रखना चाहती हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो हमारे पास थालियां हैं तीन और जलेबियां हैं टोटल एक और पांच, छह और तीन, नौ, यानी कि तीनों थालियों में तीन तीन जलेबियां रखेंगे तो बराबर हो जाएंगी। तो स में तो पहले से ही तीन है और ब में से दो जलेबियां उठा करके थाली अ में रख देंगे तो तीनों में बराबर हो जाएंगी। पहला ही ऑप्शन सही हो जाएगा, थाली ब में से दो जलेबी उठाकर थाली अ में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि छह और सात का लघुत्तम समापवर्त्य x और y के लघुत्तम समापवर्त्य का आधा है, छह और सात का लघुत्तम समापवर्त्य सिक्स मल्टीप्लाई सेवन फोर्टी टू, जो कि x और y के लघुत्तम समापवर्त्य का आधा है, यानी कि x और y का लघुत्तम समापवर्त्य इसका दुगुना होगा, तो दुगुना हो जाएगा 84, यानी कि x और y को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा 84। यदि x का मान 12 है तो y का मान क्या होगा? x का मान 12 है, y का मान हमें फाइंड आउट करना है, तो ये हो जाएगा y is equal to eighty four upon बारह, यानी कि सात। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से 2.9 मल्टीप्लाई 7.49 अपॉन 11.51 के सबसे अच्छा सन्निकटन कौन सा है? तो जब हम इनको गुणा करके 11.51 का भाग देंगे तो ये लगभग रहेगा 3 multiply seven upon twelve. Next question, Jaya पहली कक्षा में पढ़ रही है। शिक्षिका ने उसे कुछ चित्र कार्ड दिए, घड़ी की बैटरी, संतरा, आइसक्रीम कोन, मोमबत्ती, किताब और एक स्टील का ग्लास। शिक्षिका ने जया को एक जैसी आकृति वाली वस्तुएं उठाने को कहा। उसने उठाया घड़ी की बैटरी, मोमबत्ती और स्टील का ग्लास। उसने उन सभी वस्तुओं को समान विशेषता के आधार पर अलग कर दिया जो हैं। तो ये सभी वस्तुएं बेलनाकार वस्तुएं हैं, सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुबह छह बजे से दोपहर तीन बजे के बीच एक सही घड़ी की घंटे की सुई कितने अंश का कोण घूम लेगी? ये रही हमारी घड़ी, गोल नहीं बनी है, मान लेना कि गोल है या फिर डिजाइनर घड़ी है जो कि मैंने अभी अभी डिजाइन की है। तो ये हमारी घड़ी और ये है इसमें घंटे की सुई। अब ये घंटे की सुई अगर 12 बजे से शुरू होके घूमते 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 वापस 12 पे आए तो ये टोटल 360 डिग्री का एंगल कवर करेगी, यानी कि ये जो टोटल एंगल है ये 360 डिग्री का है। अब हम इसको चार भागों में डिवाइड कर लेते हैं, तो चार भागों में डिवाइड करने पर एक भाग हमें मिलेगा 90 डिग्री का। और क्वेश्चन कह रहा है सुबह छह बजे से दोपहर तीन बजे तक, यानी कि घंटे की सुई यहाँ से शुरू होगी और घूमते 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 तीन पर आएगी, एक दो और तीन भाग कवर करेगी। तो एक भाग 90 डिग्री, तो तीन भाग बन जाएंगे 270 डिग्री।
थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक आयत जिसकी भुजाएं केवल प्राकृत संख्याओं में है का क्षेत्रफल 24 वर्ग सेमी है, उसका परिमाप नहीं हो सकता। 20 हो सकता है, 22 हो सकता है, 25, 25 नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि क्वेश्चन में शर्त दी हुई है, केवल प्राकृत संख्याएं ही लेनी है हमें। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी मानचित्र पर एक सेंटीमीटर की दूरी भूमि पर 400 किलोमीटर की दूरी को निरूपित करती है, यानी कि एक तरह से पैमाना हो गया। One centimetre is equal to four hundred kilometres. यदि भूमि पर दो नगर 3400 किलोमीटर की दूरी पर स्थित हैं तो मानचित्र पर उनकी दूरी होगी। तो इस पैमाने के अनुसार 3400 किलोमीटर सेंटीमीटर में हो जाएगा चौंतीस सौ अपॉन चार सौ, यानी कि 8.5, साढ़े आठ सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, 800 मीटर की एक दौड़ में अनूप को पहले 100 मीटर पूरे करने में 14 सेकंड लगते हैं और अगले 100 मीटर पूरे करने में पिछले से 2 सेकंड ज्यादा लगते हैं और उसके आगे के 100 मीटर पूरे करने में पिछले वाले से फिर 2 सेकंड ज्यादा लगते हैं। यह प्रक्रिया समाप्त होने तक चलती है। अनूप को दौड़ को पूरा करने में कितना समय लगेगा? ये टोटल 800 मीटर की दौड़ है, तो हम पहले इसको 100-100 मीटर यानी कि 8 अलग-अलग भागों में बांट लेते हैं। One two three four five six seven and eight. तो पहले 100 मीटर पूरे करने में अनूप को समय लगा है 14 सेकंड, उसके अगले 100 मीटर पूरे करने में इससे 2 सेकंड ज्यादा लगेंगे यानी कि 16 सेकंड, इससे 2 सेकंड ज्यादा फिर 18 सेकंड, 20 सेकंड, 22 सेकंड, 24, 26 और 28। टोटल समय हम इनको प्लस कर लेंगे तो ये मिलेगा 168 सेकंड्स यानी कि 2 मिनट 48 सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रत्येक संख्या के अंकों को पहचान कर अगली संख्या बताएं। इन सबको आप ऑब्जर्व करेंगे तो आप पाएंगे कि इन सब में 89 का गैप है। 910 माइनस एटी नाइन आठ सौ इक्कीस, आठ सौ इक्कीस माइनस एटी नाइन सात सौ बत्तीस, सात सौ बत्तीस माइनस एटी नाइन छह सौ तैंतालीस, छह सौ तैंतालीस माइनस एटी नाइन पाँच सौ चौपन। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बच्चे द्वारा 5 विषयों में प्राप्त अंकों का माध्य 74 है। उसने 3 विषयों में 70, 75 तथा 80 अंक प्राप्त किए। उस बच्चे द्वारा बाकी 2 विषयों में प्राप्त अंकों का माध्य क्या है? टोटल मार्क्स हो जाएंगे 74 मल्टीप्लाई 5 यानी कि 370 मार्क्स। इनमें से 3 सब्जेक्ट्स के मार्क्स है 70, 75 तथा 80 यानी कि 225 मार्क्स जो कि 3 सब्जेक्ट्स के हैं। अब इनको इस टोटल में से घटा लेंगे तो हमारे पास रहेंगे 145 मार्क्स जो कि 2 सब्जेक्ट्स के हैं और इन 2 सब्जेक्ट्स का माध्य हो जाएगा 72.5।
Second option. Next question, Harshit, Amina और जोसेफ द्वारा एक दिन का पैदल चलने का विवरण नीचे दिया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा सही है? हर्षित 5:32 पे चलना प्रारंभ करता है और 6:49 तक चलता है, यानी कि ये चलता है 77 मिनट्स के लिए। अमीना चलती है इसी तरह से 70 मिनट्स के लिए और जोसेफ चलता है 85 मिनट्स के लिए। हर्षित और अमीना समान समय अवधि के लिए चले नहीं। जोसेफ अमीना से 8 मिनट ज्यादा चला, ये भी गलत है। जोसेफ हर्षित से 15 मिनट ज्यादा चला, ये भी गलत है। अमीना सबसे कम चली है, ये सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बच्चा वर्ग और आयत में अंतर नहीं कर पा रहा है, वह दोनों को एक ही श्रेणी में निर्धारित करता है। वैन हिल के ज्यामितीय तर्क के सिद्धांत के अनुसार छात्र किस चरण पर है? बच्चा सिर्फ विजुअलाइजेशन कर पा रहा है, उसको दोनों ही चौकोर नजर आ रहे हैं, वो उसका एनालिसिस नहीं कर पा रहा है। फोर्थ ऑप्शन, दृश्यीकरण स्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा क्रम प्राकृत संख्याओं का योग सिखाने की शुरुआत के लिए उपयुक्त होगा? प्रासंगिक स्थिति के द्वारा एक अनुभव प्रदान करना, स्थितियों को चिन्हों से प्रदर्शित करना, स्थिति को मौखिक रूप से समझाना, चित्रों के माध्यम से स्थितियों को निरूपित करना। ए, फिर सी, फिर डी और फिर B. Second option. Next question, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार कौन सा आधार उत्कृष्ट गणितीय शिक्षा के दृष्टिकोण को प्रदर्शित करता है? उच्च गुणवत्तापूर्ण गणितीय शिक्षा वह है जिसमें कोई विद्यार्थी अनुत्तीर्ण ना हो। गणित की शिक्षा विद्यार्थियों को विभिन्न करियर के विकल्प मुहैया करवाए, सभी विद्यार्थी गणित सीख सकें और सभी विद्यार्थियों को गणित सीखने की जरूरत है। ओलंपियाड और प्रतियोगी परीक्षाओं में सफलता उत्कृष्ट गणितीय शिक्षा का सूचक है। थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक शिक्षिका ने अपने छात्रों को गणित की पत्रिका बनाने के लिए कहा और उसमें उन्हें उनके द्वारा दैनिक जीवन में प्रयुक्त की गई गणित की स्थितियों को लिखने के लिए कहा। उसका उद्देश्य है आने वाले निरीक्षण के लिए कक्षा को तैयार करना, परिकलनीय कौशल को बेहतर बनाने में छात्रों की सहायता करना, छात्रों की सहायता करना कि वे कक्षा के गणित का बाहरी दुनिया में प्रयुक्त होने वाले गणित से संबंध स्थापित कर सकें, छात्रों की अपनी दैनिक जीवन की समझ को जांचना। थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, गणित केवल अंक गणित नहीं है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन दिए गए संदर्भ में सबसे उपयुक्त है? प्राथमिक स्तर पर केवल ज्यामितीय आकृतियों के पैटर्न को पढ़ाया जाना चाहिए। बीजगणित में अंक गणित अंतर्निहित नहीं है। गणित की पाठ्यपुस्तक में ज्यामिति को एक अलग खंड के रूप में प्रस्तावित किया जाना चाहिए। गणितीय पाठ्यचर्या में गणित के क्षेत्र जैसे आकार, दिक्स्थान संबंधी समझ, मापन, आंकड़ों का प्रबंधन को आवश्यक रूप से स्थान दिया जाए। फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से डीन्स ब्लॉक का प्रयोग करके किन अवधारणाओं को नहीं पढ़ाया जा सकता? संख्याएं और स्थानीय मान, प्रायिकता, योग, घटाव। प्रायिकता को डीन्स ब्लॉक के द्वारा नहीं पढ़ाया जा सकता।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एक छात्र को जब छह हजार पैंसठ को संख्या के रूप में लिखने के लिए कहा गया तो उसने इसको छह सौ पैंसठ लिखा। इस प्रकार की त्रुटि हुई क्योंकि छात्र को संख्याओं की समझ नहीं है या छात्र को गणना सूचक और क्रम सूचक संख्याओं का बोध नहीं है, यह एक संक्रियात्मक त्रुटि है या छात्र ने स्थानीय मान की अवधारणा को नहीं समझा है। फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, योग की एक समस्या दो सौ चौंतीस प्लस बयालीस को हल करते हुए एक विद्यार्थी ने जोर से कहा, यदि वह चालीस होता तो उत्तर दो सौ चौवालीस, दो सौ चौपन, दो सौ चौसठ, दो सौ चौहत्तर होगा, परंतु यह बयालीस है इसलिए यह दो सौ चौहत्तर प्लस दो, दो सौ छिहत्तर होगा, इसलिए दो सौ चौंतीस प्लस इकतालीस हुआ दो सौ छिहत्तर। विद्यार्थी द्वारा प्रयुक्त युक्ति के लिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक कथन सही है? गणित की कक्षा में मौखिक परिकलनीय युक्तियों को हतोत्साहित किया जाना चाहिए। इस तरह की प्रणालियों द्वारा हल की गई समस्याओं को ठीक करते हुए एक शिक्षक का कार्य बढ़ जाता है। इस तरह की कलन विधि विद्यार्थियों के अवधारणात्मक ज्ञान की सूचक नहीं है। गणित में अनौपचारिक रणनीतियों का उपयोग एक शिक्षक को बच्चे की अवधारणात्मक समझ की प्रक्रिया को जानने में सहायता करता है। फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुछ छात्रों में भागफल और शेषफल शब्दों के साथ उलझन है। छात्रों में इस प्रकार की उलझन को दूर करने के लिए निम्न में से कौन सी नीति उपयुक्त है? श्यामपट्ट पर शिक्षक द्वारा अनेक विभाजन समस्याओं को निरूपित करना, छात्रों को कार्यशीट या कार्यपत्रिका दी जाए और उन्हें उनका अभ्यास करने के लिए कहा जाए, मूर्त पदार्थों का प्रयोग किया जाए और छात्रों को कहा जाए कि वे इनसे भिन्न प्रकार के समूह बनाएं और समूह की संख्या और समूह के बाहर की वस्तुओं का निरीक्षण करें। भागफल और शेषफल की परिभाषा को कम से कम बीस बार लिखना। थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से क्या योगात्मक मूल्यांकन की विशेषता नहीं है? यह सत्र के अंत में होने वाली परीक्षा है। इसका उपयोग श्रेणीकरण, कक्षोन्नति और स्थापन में होता है। यह छात्रों के सामर्थ्य और कमजोरियों का निदान करने पर केंद्रित है। यह उत्पादन अनुकूलन है, न कि प्रक्रिया अनुकूलन। थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा गणित पढ़ाने का सर्वाधिक वांछनीय गुण है? कक्षा में कलन विधि को प्रदर्शित करें और छात्रों को इसे स्मरण करने के लिए निर्देश दें। अर्थपूर्ण और चुनौतीपूर्ण प्रश्नों का निर्माण करना और उनको छात्रों के सामने रखना। छात्रों को निर्देश दें कि वे प्रश्न का हल पाठ्यपुस्तक में हल किए प्रतिमान प्रश्न जैसे करें। छात्रों से कहें कि वे प्रश्नों को श्याम पट पर हल करें। सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा शुद्ध मिलान सेट को प्रदर्शित करता है? फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुणन की अवधारणा का परिचय देते हुए सुश्री नीतू कक्षा सेकंड की अध्यापिका ने शाब्दिक समस्या से प्रारंभ किया, जैसे कि एक परिवार के चार सदस्य हैं और यदि प्रत्येक सदस्य को दोपहर के खाने में तीन रोटी की आवश्यकता है तो कुल कितनी रोटियों की आवश्यकता होगी? अवधारणा के परिचय के लिए इस प्रकार की शाब्दिक समस्याओं का क्या उद्देश्य है? बच्चों के संचारण कौशल में वृद्धि करना, वास्तविक जीवन की परिस्थितियों का गणितीय समस्याओं से संयोजन करने के सामर्थ्य को विकसित करना, गणित और भाषा की कक्षाओं का समाकलन करना या छात्रों में केवल गणितीय भाषा को विकसित करने पर ध्यान केंद्रित करना। Second option.
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन से गणित की प्रकृति के अनुसार सही है? गणित की अपनी भाषा है, किसी भी गणितीय समस्या का केवल एक ही हल होता है, गणितीय अवधारणाएं अमूर्त होती हैं। सेकंड ऑप्शन। लास्ट क्वेश्चन, दृश्यीकरण और प्रदर्शन प्राथमिक स्तर पर शिक्षण में सुनिश्चित की जाने वाली महत्वपूर्ण प्रक्रियाएं हैं, क्योंकि उच्च गणित में बीजगणित और ज्यामिति को पढ़ाने के लिए ये निहितार्थ हैं। प्राथमिक स्तर पर केवल यही कौशल सिखाए जाने चाहिए। गणित में अधिगम के मूल्यांकन का यही एकमात्र तरीका है या ये शिक्षक के काम को आसान बनाते हैं। First option. सो फ्रेंड्स, ये थे maths के क्वेश्चंस। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और अगर आपको पीडीएफ डाउनलोड करनी हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much and all the best.